हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group. Friends दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोग जानते हो और मैं Deepak Tirthyani आप सभी लोगों के लिए लेकर हाजिर हूं एक बहुत ही बढ़िया, शानदार और धमाकेदार सेशन लेकर गाइस, जो कि होने जा रहा है analogy और classification पर। और आज हम लोग उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग करने वाले हैं जो analogy classification के हैं और जो वर्ड analogy और classification से रिलेटेड हैं। भाई नंबर्स वाले तो आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्न किए हैं और बहुत सारे पैटर्न आपको याद भी हैं, लेकिन अब एग्जाम बहुत ही करीब है दोस्तों। आप सभी लोग जानते हैं कि अप्रैल में तो आपका ऑलरेडी सीजीएल का एग्जाम है, मई में आपका सीएचएसएल का एग्जाम है, चार तारीख को कमेटी की रिपोर्ट आने वाली है आप लोगों की रेलवे के लिए, फिर group d वाले और ntpc के इस सेशन में भी दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा कारगर सिद्ध होने वाला है। और यहां से मैं आपको बता दूं कि आज जो मैं पढ़ाऊंगा ना, यहां से आपको हूबहू वैसे के वैसे ही वर्ड से रिलेटेड क्वेश्चंस जो है analogy और classification के आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो चलिए बहुत बड़ी अनाउंसमेंट दोस्तों आप लोगों के लिए है कि Scholarship Test चालू हो रहा है। दीपू टेन कोड लगाकर सत्ताईस तारीख को ये Scholarship Test दे देना और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर आपको सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। आज के सेशंस की जितनी भी पीडीएफ्स है ना, शॉर्ट ट्रिक की हो चाहे किसी की भी हो, सारी पीडीएफ्स आपको Deepak sir reasoning official Telegram पर मिल जाएगी। ठीक है, चलिए तैयार हो जाइए यूनिकॉर्न बैच के लिए दोस्तों, टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ में ज्वाइन कर पाएंगे आप। और फाउंडेशन बैच भी अपना चालू हो रहा है जो कि दो मार्च से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, इसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा दीपू टेन कोड लगाकर। ठीक है, एक फाउंडेशन बैच का फर्स्ट पार्ट अपना जो है दोस्तों चालू हो गया है, सेकंड पार्ट जो है आप लोग जो है यहां पर देखेंगे इस समय। लेकिन मैं तो कहूंगा कि आज ही ज्वाइन कर लेना ताकि आप हैबिचुअल हो जाओ कि कब कौन सी किस समय क्लास होती है। ठीक है, सफलता बैच के रूप में भी क्लासेस आपको मिल जाएगी, जो प्रीवियस बैचेस हैं जिसमें टीचर्स की सभी क्लासेस भी चल रही हैं वो सब भी आपको मिल जाएगी गाइस। ओके, चलिए, ये अपना डेली क्लास का शेड्यूल होता है, इसे आप जरूर ज्वाइन कर लें। अनलॉक कोड है दीपू टेन, आइकॉनिक और प्लस सब्सक्रिप्शन सब में आपको क्लासेस मिल जाएगी। क्लियर है, तो फॉलो जरूर कर लें अनअकैडमी पर। फॉलो करेंगे तो लिखा हुआ आएगा फॉलोइंग, फॉलोइंग लिखे हुए आने के बाद में दोस्तों आप बैचेस पे क्लिक करोगे, सी ऑल पे क्लिक करोगे, सी ऑल पे क्लिक करने के बाद सभी टीचर्स की सभी क्लासेस को आप लोग एक्सेस कर पाएंगे यहाँ से एक बैच सेलेक्ट करके।
ओके गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं अपन। जैसे ये प्रश्न देखिएगा दोस्तों, बहुत मजा आने वाला है, पूरा फोकस यहाँ पे रखिएगा, एक एक करके जवाब देते जाइएगा। पहले प्रश्न का आंसर क्या बनेगा? भारत का राष्ट्रीय मोर दोस्तों आप लोग जानते हैं, भारत का राष्ट्रीय जो पक्षी है अपना वो जानते हैं आप, मोर है। तो यूएसए का क्या है, कौन बताएगा आप में से? लाल पतंग, red kite, bald eagle, mute swan या फिर रॉबिन, क्या बनने वाला है ये बताइए। अब आपस में बातें करते हो तुम कि अजय तू कहाँ से है, हैं श्रद्धा तू कहाँ से है, अरे मैं तो वहां घूमने गई थी, मैं तो वहां काजू खाई थी, हैं, तो यही बातें करते रहो तुम लोग। मतलब पढ़ने के लिए आते हो या तुम आपस में भाई साहब अपने हैं मेल जोल बढ़ाने के लिए आते हो, ये बताओ मुझे। तुम चले जाओ एक दूसरे के घर आराम से, पता वता पूछ लो, फोन नंबर वगैरह ले लो, बातें करते रहो फिर, है। देखो अजय कहाँ से, अरे भाई मेरे सुधर जाओ रे। चलिए जल्दी से बताइए। खुशबू कुमारी जी, गेमिंग प्रज्ञा, पी के कुमार, नमीशा छैनानी, विशाल पाल और संदीप कुमार प्रजापति, सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। याद रखिएगा दोस्तों, इंडिया का जो राष्ट्रीय पक्षी है वो मोर है, तो यूएसए का राष्ट्रीय पक्षी जो दोस्तों है दोस्तों वो क्या है? बॉल्ड ईगल, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, मानव को एनर्जी के लिए किसकी आवश्यकता होती है? भोजन की आवश्यकता होती है। तो ऑटोमोबाइल्स, कार वगैरह चलाने के लिए, मोटरसाइकिल वगैरह चलाने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है? फ्यूल की आवश्यकता होती है भाई साहब, वाटर की थोड़ी ना आवश्यकता होती है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दोस्तों, जल्दी जल्दी से करेंगे, फटाफट से जवाब देते जाइए बस, बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है। मेनू, मेनू भोजन का क्या होता है? मेनू होता है, है ना, आप लोग जानते हैं मेनू बनता है भाई साहब। तो कैटलॉग किसका बनता है? कैटलॉग ये बताओ आप, कैटलॉग किसका बनता है भाई साहब? बुक्स का कैटलॉग होता है पूरा। भाई एक बात बताओ, फूड का क्या बनता है? मेनू बनता है, है ना। तो इसी तरीके से बुक्स का क्या बनता है दोस्तों? कैटलॉग बनता है, बिल्कुल सही कहा आपने। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखिए, स्पर्श अनुभव, स्पर्श करने पर अनुभव होता है, ठीक है। तो किसी का अभिवादन करने पर क्या होता है? स्वीकृति, मतलब मैंने अभिवादन किया यानी कि मैंने अपनी स्वीकृति दे दी, एक्नॉलेजमेंट, एक्नॉलेज कर दिया मैंने अपने आप, सही नहीं है? मेरी बात सुन लो ध्यान से, जिसको नहीं पढ़ना है ना वो जा सकता है, है ना। ये ससुराल की बातें, हावड़ा ससुराल है या ये क्या है या क्या <laughs> स्टॉप कर दो इस, है ना, इस चीज को थोड़ी देर के लिए स्टॉप कर दो और पढ़ाई पे फोकस कर लो, ठीक है। सिलेक्शन नहीं हुआ ना तो ससुराल वाले बहुत पिटाई के लगा देंगे तुम्हारी, ध्यान रख लेना एक चीज। चलिए यहाँ पे ढंग से चलती है। घर के अंदर क्या होता है दोस्तों? घर के अंदर कमरा होता है, तो विश्व में क्या होता है एक बात बताओ, कमरों से मिलकर घर बनता है, तो कंट्रीज से मिलकर, है ना, राष्ट्र, नेशंस, कंट्रीज, नेशंस से मिलकर क्या बनता है? वर्ल्ड बनता है। चलिएगा नेक्स्ट आगे चलते हैं। वस्तु विनिमय, वस्तुओं का क्या होता है? वस्तु विनिमय, है ना, जल्दी बताइए फटाफट से बनाइए तुरंत प्रभाव से। वस्तुओं का क्या होता है भाई साहब? वस्तुओं का होता है वस्तु विनिमय। चलो बनाइए, वस्तुओं का क्या होता है? वस्तु विनिमय विनिमय होता है ना, तो किसका क्या होगा ये आपको बताना है। वस्तुओं का वस्तु विनिमय होता है तो किसका क्या होता है? अब यहाँ पे देखिए काफी सारे लोगों का आंसर आ रहा है, है ना, यहाँ पर बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है, लेकिन जो करेक्ट आंसर देगा भाई साहब उसी का ही सही माना जाएगा। ए आंसर आ रहा है यहाँ पर, ऑब्वियसली बात है, डिजीज का क्या होता है? इलाज होता है, बिल्कुल सही कहा आपने। रोग का क्या होगा? इलाज होगा। वस्तुओं का वस्तु विनिमय होगा तो रोग का इलाज होगा। मस्तिष्क प्राकृतिक, नेचुरल, ब्रेन क्या है? नेचुरल। क्या लॉजिक लगाएंगे इसके अंदर? ब्रेन क्या है? एक नेचुरल फॉर्म है ना भाई सब, नेचुरल फॉर्म है, ठीक है। मस्तिष्क तो क्या है? प्राकृतिक, प्राकृतिक रूप से एक तरीके से हमें जन्मजाति प्राप्त होता है, ठीक है। तो आर्टिफिशियल क्या, क्या है आर्टिफिशियल? जंगल आर्टिफिशियल है? जी नहीं, प्राकृतिक है। डेजर्ट है? नहीं। खनिज पदार्थ है? नहीं। कंप्यूटर बिल्कुल कह सकते हैं आर्टिफिशियल है, बनाया हुआ है मानवों के द्वारा। चलिएगा नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या होता है? अमेंडमेंट होता है, यानी संविधान में संशोधन होता है। तो बुक्स के अंदर क्या होता है? इराटा, शुद्धि पत्र, ठीक है। संविधान में संशोधन होता है तो बुक में शुद्धिकरण के लिए क्या देते हैं? शुद्धि पत्र। चलिएगा नेक्स्ट आगे, डेंटिस्ट, डेंटिस्ट भी एक टाइप का क्या है? डॉक्टर ही तो है भाई साहब। तो इसी तरीके से आपको बताना है।
डॉक्टर्स के अंतर्गत डेंटिस्ट आ जाएगा, ठीक है। तो वृत्त, रेखा, ज्यामिति, बीजगणित, बिल्कुल। एल्जेब्रा, ज्योमेट्री तो अलग, साइंस, केमिस्ट्री, बिल्कुल। केमिस्ट्री किसका पार्ट हो जाएगा? साइंस का पार्ट हो जाएगा, ये अपन कह सकते हैं। केमिस्ट्री किसका पार्ट हो जाएगा? साइंस का। देखिए डेंटिस्ट किसमें समाहित हैं? डॉक्टर्स के अंदर, तो केमिस्ट्री किसका पार्ट है भाई साहब? साइंस का पार्ट है। सी ऑप्शन बनेगा, ध्यान से देखिए। बंदर होठ, बंदर के होठ होते हैं, तो पक्षी का क्या होता है भाई साहब? बीक होता है, चोंच होती है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। पैर में क्या होता है? पैर में घुटना होता है। जल्दी जल्दी से जवाब देते जाइएगा, एक ही बार में आंसर आना चाहिए। पैर में क्या होता है भाई साहब? घुटना होता है। तो भुजा में क्या होती है? भुजा में मोड़ने के लिए क्या होती है? कोहनी होती। पैर को मोड़ने के लिए घुटना होता है, तो भुजा को मोड़ने के लिए क्या होता है दोस्तों? जल्दी बताइए, कोहनी होती। आनंद का अपोजिट क्या है? दर्द है। जल्दी से बताइए फटाफट से, स्पीड से। आनंद और अपोजिट एक, आनंद की प्राप्ति होना और दर्द होना एक दूसरे के अपोजिट है। तो ऐसे ही क्या बनने वाला है? चमकदार, प्रतिभाशाली, चमकीला, अमंगल, डल, बीमार, मंद, विविड, ब्रिलियंट, चमकदार, प्रकाश, वो तो होता ही है भाई साहब। क्या बनेगा बताओ? देखो इधर, ये तो एक चमकदार प्रकाश समानार्थी है, चमकदार प्रतिभाशाली ये भी समानार्थी है, मंद बीमार समानार्थी है, लेकिन चमकीला और अमंगल, चमकीला और अमंगल ये तो अलग हो गया। नेक्स्ट आगे, चिल्लाना बोलना, चिल्लाना और बोलना एक दूसरे मतलब बोलने का उग्र रूप अपन कह सकते हैं कि चिल्लाना है। बोलते बोलते चिल्लाने लगे तो उसको अपन क्या बोलेंगे? उग्र रूप। बोलने का उग्र रूप अगर चिल्लाना है तो किसका क्या बनेगा जल्दी से बताओ भाई। पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं हो तो क्लास बंद कर देते हैं, सिंपल सा एक काम कर लेते हैं, आप बातें ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। वही तो आएंगे आपके एग्जाम में, माता पिता तो उसी से प्रसन्न होंगे आपके। अच्छा, उनको लग रहा होगा पेरेंट्स को कि यार उसके बच्चे जो है ना बिल्कुल सही रास्ते पे होंगे, पढ़ रहे होंगे। आप लोग मतलब घर बैठे बैठे पढ़ने का मौका मिल रहा है, आप उसमें भी मतलब नाकामयाबियां ढूंढ रहे हो कि मतलब ना पढ़े हम, हाँ मतलब समझ में नहीं आ रहा, मतलब यार कंटिन्यू मैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता देखो किसी का, किसी को मोरल डाउन होगा, ठीक है, लेकिन आप खुद समझदार हैं, जिस एज पर आप हैं, ठीक है, जीवन का बहुत ही क्रूशियल समय चल रहा है, उसका समय की बर्बादी जीवन की सबसे बड़ी बर्बादी है, ये बात ध्यान रख लें, ठीक है। इसीलिए पूरा फोकस यहाँ रख लें, सीधे सीधे प्रश्न उठकर आएंगे यहाँ से। मैंने आपको बोल दिया, जो मान लेगा वो सिलेक्शन ले जाएगा, जो नहीं मानेगा वो खुद के पैरों पे कुल्हाड़ी मारेगा। अपना क्या जाता है भाई, सीधी सी बात है, सिंपल सी गणित, ठीक है। सभी लोग दिल से लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे भाई साहब। चलिए इधर देखिएगा, इधर चिल्लाना, बोलने का उग्र रूप होता है चिल्लाना। तो देखिएगा इधर क्रोध का उग्र रूप क्या होता है दोस्तों, ठीक है, क्रोध का उग्र रूप होता है प्रकोप। चलिएगा नेक्स्ट आगे, तितलियां लेपिडोप्टेरिस्ट है ना, तितलियों के बारे में जो चीजें इकट्ठी करता है या अध्ययन होता है वो लेपिडोप्टेरिस्ट कहलाता है। तो पोस्ट कार्ड को इकट्ठी करना या अध्ययन करना उनके बारे में, वो कौन होता है? डेल्टियोलॉजिस्ट। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट। चलिए जल्दी से बनाएंगे बेटा, फटाफट से बनाएंगे। चलिए बनाइए। जून, जून किसका भाग है? वर्ष का ही भाग है। महीना मतलब यूं कह सकते हैं कि महीना, जून का महीना जो है वर्ष के अंतर्गत ही आएगा। तो बृहस्पति जो है किसके अंतर्गत आ जाएगा? सप्ताह के अंतर्गत आ जाएगा। चलिए जल्दी से बनाइए, फटाफट से बनाइए, एक सेकंड के अंदर बनाइए। हीराकुंड बांध जो है दोस्तों आप लोग जानते हैं महानदी पर बना हुआ है। तो टिहरी डैम, टिहरी डैम किस पे बना हुआ है दोस्तों? ये तो जनरल साइंस, जनरल आपकी जनरल चीजें हैं, जीके वगैरह की चीजें, फटाफट से बताइए। टिहरी हीराकुंड बांध जो है महानदी पर बना हुआ है, तो टिहरी डैम भागीरथी पर बना हुआ है, बिल्कुल सही कहा। नेक्स्ट आगे करिए दोस्तों, अगला प्रश्न फटाफट से बनाएंगे। आर्टिस्ट जो कलाकार होता है, ध्यान से देखिएगा, मंडे आर्टिस्टों की क्या होती है? एक ट्रुप होता है, एक मंडली होती है, है ना। तो सोल्जर्स की, सोल्जर्स किसमें इंक्लूड होते हैं? सेना में। नेक्स्ट आगे देखिएगा इधर, रबर लचीला। रबर का एक गुण होता है कि वो इलास्टिक फॉर्म में होता है, लचीला होता है, ठीक है। तो जल्दी से बताइए स्पंज, स्पंज कैसा होता है भाई साहब? बहुत ही क्या विशाल होता है, ठोस होता है, इनफ्लेक्सिबल, गलत, फ्लेक्सिबल होता है वो तो ये होगा। पोरस, झरझरा होता है ना, जब आप स्पंज को देखते हो, पानी वगैरह में डालते हो या फिर आप उठाते हो तो वो झरझरा सा लगता है, बीच में ऐसा लगता है कि उसमें छेद हैं बहुत सारे, ठीक है। घोड़ा, हिपोलॉजी, घोड़े के बारे में अध्ययन हिपोलॉजी। तो ऊष्मा के बारे में जो अध्ययन होगा वो क्या कहलाएगा? थर्मोडायनामिक्स, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट अगला, बनाइए इसका क्या बनने वाला है, बनाइए। चलिए, राग, ठीक है, वॉइस, तो स्वादिष्ट क्या बनाइए, क्या बनाइए? आवाज की एक क्या होती है, राग होती है, है ना, आवाज की एक राग होती है। स्वाद का, स्वाद टेस्ट का क्या होता, डिलीशियस क्या होता है, टेस्ट होता है। मेलोडी जो राग होता है वो एक तरीके की आवाज ही होती है, यूं कह सकते हैं राग एक तरीके की आवाज होती है। तो किसी चीज का स्वादिष्ट किसको दर्शाता है, स्वाद को दर्शाता है। स्वाद एक क्या होता है, स्वादिष्टता को दर्शाता है। चलिए नेक्स्ट आगे, रिवर डैम, ठीक है, रिवर पर क्या बनता है दोस्तों, डैम बनता है। तो बताइए क्या बनता है, रिवर के लिए डैम बनता है रोकने के लिए। इसी तरीके से ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए ट्रैफिक सिग्नल बनते हैं, सही है नहीं है भाई? रिवर में क्या, रिवर पे क्या बनते हैं, डैम बनते हैं, अपन ये कह सकते हैं। लेकिन अब आप थोड़ा सा नीचे वाले क्वेश्चन को भी देख लें एक बार, उस पर भी थोड़ी सी नजर घुमा लें एक बार अच्छे से।
बताओ सही है क्या? अरे भैया ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए ट्रैफिक सिग्नल बनते हैं, तो नदी के पानी को कंट्रोल करने के लिए बांध बनते हैं, सही तो है। चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखेंगे। जंतु, जंतु शास्त्र, जंतुओं के बारे में जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? जूलॉजी कहलाता है। तो नर्वस सिस्टम के बारे में दोस्तों जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? नेफ्रोलॉजी नहीं, न्यूरोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? न्यूरोलॉजी। नेक्स्ट आगे, नदी का प्रवाह होता है, नदी में एक स्ट्रीम होती है, तो ओशियन महासागर में क्या होता है? महासागर में जलधारा होती है। फटाफट फटाफट से जल्दी से जवाब देते जाओ, तुरंत प्रभाव से, एक एक सेकंड में आंसर आना चाहिए, जल्दी से बताइए। जीवित और मृत एक दूसरे के अपोजिट हैं। जीवित होना और मृत होना एक दूसरे के क्या है बेटा? ये ये एक दूसरे के सर अपोजिट हैं। तो चलिए प्रश्न का अपोजिट क्या होता है? उत्तर। प्रश्न का अपोजिट क्या होता है? उत्तर। चलिएगा, कार को टर्न करने के लिए या घुमाने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? हमें स्टीयरिंग व्हील की आवश्यकता होती है। तो मोटरसाइकिल को दोस्तों फटाफट से घुमाने के लिए हमें किसकी आवश्यकता होती है? हमें हैंडल बार की आवश्यकता होती है। कम से कम 100 से 200 प्रश्न करेंगे आज, जल्दी से फटाफट से जवाब देते जाइए एकदम स्पीड से। बर्फ और ठंडा एक दूसरे, बर्फ का गुण है ठंडा प्रतीत करना, तो भाप अपने आप में क्या होती है? उसका गुण क्या है? गर्म। भाप गर्म होती है और बर्फ ठंडी होती है। पेंसिल के अंदर क्या होता है? लेड होता है। तो पेन के अंदर क्या होता है? लेड नहीं होगा तो पेंसिल काम नहीं करेगी। तो ऐसे ही पेन के अंदर स्याही नहीं होगी तो पेन काम नहीं करेगा, सीधी सी बात। इंक होती है भाई पेन के अंदर। चलिएगा, बहुत बढ़िया, शाबाश। नेक्स्ट अगला प्रश्न, फटाफट फटाफट से जवाब देते जाइए दोस्तों। जूता चमड़ा, ठीक है, चमड़े से क्या बनता है? जूता, है ना भाई, चमड़े से क्या बनेगा जल्दी से बताइए। बहुत ही, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं चाहता हूं कि आप लोग इस तरीके के प्रश्नों में जो आप लोग गलती करके आते हैं एग्जाम में, फिर आप देखते हैं आके आंसर की कि सर ये क्या हो गया, तो वो गलती नहीं होनी चाहिए। आराम से सोच लो पहले क्या लॉजिक लगाएंगे। चमड़े से मिलकर जूता बनता है, चमड़े से जूता बनता है, तो कंडक्टर से बस बनेगी, हाँ, डामर से राजमार्ग बनेगा, जरूरी है, डॉक्टर से चिकित्सा होगी भैया। वैगन्स, ट्रेन की जो बोगियां होती हैं ना उनको अपन बोलते हैं वैगन। तो बोगियां मिला मिलाकर मिला मिलाकर ट्रेन बनती है नहीं बनती है, ये बताओ फटाफट से। बहुत सारे लोग इसकी तरफ ट्रिक करेंगे कि डामर से, थोड़ा दिमाग लगाओ। चमड़ा यूज करके उसके भाग जोड़ जोड़ के हम जूता बनाते हैं।
तो ऐसे बोगी जोड़ जोड़ के हम लोग क्या बनाते हैं, ट्रेन बनाते हैं। नेक्स्ट, डायनासोर और ड्रैगन एक ही प्रजाति के हैं, मतलब अपन यूं कह सकते हैं बिलोंग या सेम कैटेगरी बोल सकते हैं कि ये सेम कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, है ना। डायनासोर और ड्रैगन सेम कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आपको बताना है कि हिम और आइस भाई साहब, है ना, बर्फ, स्नो या आइस सेम कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ना। चलिए, फांसी एक तरीके का दंड है, कंडेम्ड एग्जीक्यूशन, दंड देना, फांसी लगा देना, समानार्थी। तो ऐसे निर्वाचित, निर्वाचित होकर आना, ठीक है, निर्वाचन, कोई निर्वाचित होके आ गया तो अब क्या करोगे आप, तुम्हें दंड दे दिया, तुमने क्या कर दिया, फांसी लगा दी। सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, जोर डालो यहां पर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भाई। दंड मिला, तुमने फांसी दे दी, तुम जीत कर आए तो तुम्हारा क्या होगा, इनॉग्रेशन होगा ना, अभिषेक होगा भाई, सीधी सी बात है, ठीक है। बारिश, बादल, बादल आएंगे तो बारिश होगी, सीधी सी बात है, है ना। बादल आएंगे तो क्या होगी भाई साहब, बारिश होगी, बादल आएंगे बारिश होगी, क्लियर है। अब यहां पे एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा है कि सर इसका भी बता दीजिए, मुर्गी अंडा, मुर्गी अंडा देती है, है ना, तो आपने लिखा है पेड़, पेड़ क्या देगा, अंडे थोड़ी देगा। <laughs> पेड़ क्या देगा, है? जल्दी से बताओ फटाफट से, तुरंत प्रभाव से बताएंगे एक बार। अरे भाई मुर्गी अंडा देती है तो पेड़ फल देगा, सिंपल सा लॉजिक है, क्यों परेशान हो रहे हो। बादल से बारिश आती है तो सूर्य से हमें ऊष्मा मिलती है, B option is the correct answer. सभी बच्चे एक बार थम्स अप कर देंगे, ठीक है। अब यहां से जो क्वेश्चन सब आने वाले हैं, अरे कहाँ गए क्वेश्चन, रुकिएगा इधर, अरे यार आधे क्वेश्चन ही रह गए क्या इसमें, रुको एक मिनट रुको दोस्तों, आधी फाइल ही अपलोड हुई है, दूसरी फाइल अपलोड करनी पड़ेगी मुझे।
ये समझ में नहीं आया, इतने से क्वेश्चन, 300 क्वेश्चन की फाइल उठाई थी मैंने, पचास साठ ये चालीस पचास क्वेश्चन ही कैसे आए। बढ़िया क्लास चल रही थी, पता नहीं कहाँ फाइल रह गई यार। हाँ आ गई, चलो मिल गई। रुकिएगा दोस्तों, 27 तारीख को तो ये टेस्ट लगाना ही है आपको, है ना, देखिए क्या है ये तो। चलो आपको मैं मोटिवेट करता हूँ आज बढ़िया मस्त, फिर देखो आप अभी पूरी रात पढ़ोगे फिर आप। स्वामी विवेकानंद जी को जानते हो कि नहीं जानते हो भाई साहब? हैं? एक ऐसी शख्सियत जिनकी वजह से भारत को जाना गया उस समय, ठीक है। उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए, ये उनके कथन थे स्वामी विवेकानंद जी के, कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। अगर आपकी मंजिल अभी भी अधूरी है और आपको नहीं मिली है ना, तो रुकने की बात नहीं है, ना हमें रुकना है ना हमें झुकना है, ठीक है, हमें आगे बढ़ते रहना है और मंजिल प्राप्त करनी है। चलिए फटाफट से बताइए, बढ़ई, लोहार, बागबानी और दर्जी चारों में से कौन सा अलग है? तुरंत प्रभाव से बताएंगे। बढ़ई, बागबानी, जति तुरंत प्रभाव से, बढ़ई, लोहार, बागबानी और दर्जी। बढ़ई को क्या चाहिए? लकड़ी चाहिए भाई साहब।
ब्लैक स्मिथ लोहार को लोहा चाहिए, टेलर को कपड़ा चाहिए, लेकिन बागवानी करने के लिए दोस्तों छेनी हथौड़े उठाओगे और चल दोगे आप बागवानी करने। और वैसे भी ये सारे क्या है, नाउन है। देखो कारपेंटर एक नाउन है, संज्ञा है, ब्लैक स्मिथ एक संज्ञा है, टेलर दर्जी ये भी संख्या है, लेकिन गार्डनिंग करना तो क्रिया हो गई ना, ये क्या हो गई, क्रिया हो गई। नेक्स्ट आगे, ईर्ष्या, रोना, क्रोधित और दुख। रोना, दुख व्यक्त करना, क्रोधित होना और ईर्ष्या करना, कौन सा अलग होगा बताइए? Do fast. अब यहाँ पर भाई साहब आपको आंसर नहीं आ रहा है इसका मतलब, क्योंकि आपके आंसर देखकर ही भाई साहब पता चल गया कि आप जब दो बार आंसर दे देता है ना कोई तो वहीं से समझ में आ जाता है। देखो इधर थोड़ा सा दिमाग लगो, जब आप ईर्ष्या करोगे, ईर्ष्या करोगे तो आपका फेस का एक्सप्रेशन चेंज होगा। जब आप दुख व्यक्त करोगे तो आपका फेस का एक्सप्रेशन चेंज होगा। जब आप क्रोध करोगे तब आपका फेस का एक्सप्रेशन, बाकी तीनों फेस के एक्सप्रेशन से संबंधित है, लेकिन रोना, रोने में तो आप क्रिया करने लगोगे, एक फिजिकल क्वांटिटी में चीज आपके बाहर आएगी। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही, क्लियर है कि नहीं? बहुत ही सोच समझ के और आराम से करने वाला क्वेश्चन था ये, ऐसे ही होने वाला नहीं था। ईर्ष्या करेंगे, दुख व्यक्त करेंगे, क्रोधित होंगे तो तीनों में एक्सप्रेशन चेंज होंगे फेस के, लेकिन ये तो एक क्रिया हो गई एक तरीके की। चलिएगा नेक्स्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, और आपके एग्जाम में आया हुआ है SSC CHL, SSC CHSL 2018 का प्रश्न है। सम चतुर्भुज, षटकोण, समांतर चतुर्भुज और दीर्घवृत्त कौन सा अलग होगा? इसमें चतुर्भुज, हेक्सागोन, पैरेललोग्राम, रोम्बस सभी के अंदर लाइनें यूज होंगी, लेकिन इक्लिप्स, इलिप्स जो दीर्घवृत्त होता है उसमें लाइन थोड़ी ना बनेगा, उसमें सर्किल बनेगा। नेक्स्ट आगे, आलू, गाजर, बंद गोभी और शलगम क्या बनेगा? आलू, गाजर, बंद गोभी और शलगम। तो देखिए आलू हो चाहे गाजर हो चाहे शलगम हो, ये सारे के सारे दोस्तों आपकी जमीन के अंतर्गत है ना, जमीन के अंदर जमीन के नीचे है ना बनेंगे, लेकिन गॉबेज है ना, जो काबेज होता है, बंद गोभी जो है वो जमीन से ऊपर होती है। नेक्स्ट आगे, हल्दी, जिंजर, आलू और टमाटर। हल्दी, जिंजर, आलू और टमाटर क्या बनेगा? हल्दी, जिंजर, आलू और टमाटर। हल्दी, जिंजर, आलू और टमाटर। टमाटर बिल्कुल सही कहा आपने, पहली बात तो टमाटर फ्रूट है और जमीन के ऊपर। चलिएगा, आइसलैंड, कोस्ट, हार्बर और ओएसिस। दोस्तों बहुत ही सोच समझ के और आराम से। आइसलैंड, आइसलैंड कहां पर होगा? कहां पर होगा भाई साहब? आइसलैंड कहां पर होगा जल्दी से बताओ फटाफट से। आइसलैंड होगा पानी में, महासागर में क्या होता है? आइसलैंड होगा। कोस्ट गार्ड भी सुना होगा आपने, कोस्ट गार्ड एक पोस्ट होती है, तो कोस्टल एरियाज यानी कि तटीय इलाके जो कहाँ होंगे वो भी पानी के उधर ही होंगे। हार्बर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये कहाँ होगा भाई साहब? ये होगा रेगिस्तान। हार्बर रेगिस्तान और oasis, sorry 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 harbour नहीं यार, अरे ये होगा मेरे हिसाब से, तो ओएसिस होना चाहिए। क्यों दोस्तों? ओएसिस होता है रेगिस्तान, हार्बर, हार्बर भी पानी, बिल्कुल हार्बर भी पानी से ही संबंधित है। ओएसिस, ओएसिस जो होगा जिसको अपन बोलते हैं चलखा वाला सीन बोलते हैं ना अपन, ओएसिस वो जो ऐसा लगता है कि दूर से देखने पर ऐसा लगता है कि बहुत ज्यादा पानी है, है ना, ओएसिस ये जो है ये रेगिस्तान में होगा। बाकी सब वाटर से रिलेटेड है, बाकी सब में पानी से संबंधित चीज है। ये है रेगिस्तान, लिख लेना इसको, नोट कर लेना, अच्छा क्वेश्चन। चलिएगा नेक्स्ट, अंग्रेजी विश्वकोश, रूसी और जर्मन। तो दोस्तों देखिएगा इंसाइक्लोपीडिया में इन सब के बारे में जानकारी मिल जाएगी भैया, सब तो लैंग्वेजेस हैं, इंग्लिश, रशियन, जर्मन तो लैंग्वेज है, ये अलग हो जाएगा। नेक्स्ट आगे चलेंगे, आर्क, विकर्ण, स्पर्श रेखा और त्रिज्या। त्रिज्या सर्किल से संबंधित है, स्पर्श रेखा भी सर्किल से संबंधित है, आर्क भी सर्किल से संबंधित है, परंतु डायगोनल, डायगोनल तो किसमें होता है भाई साहब? उसमें वर्ग में होता है, आयत में होता है, उसमें होते हैं डायगोनल, तो ये अलग हो गया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अनानास, ऑरेंज, नींबू और केला कौन सा अलग होगा?
अनानास, ऑरेंज, नींबू और केला कौन सा अलग होगा दोस्तों? देखिए ये तीनों के तीनों क्या हैं? साइट्रस फ्रूट्स हैं, बनाना को छोड़कर, यानी खट्टे फलों में गिना जाएगा इनको, साइट्रस फ्रूट्स, ये अलग हो गया। नेक्स्ट आगे, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, आयोडीन और नाइट्रोजन क्या बनने वाला है? लाइक करते रहो यार, शेयर करते रहो फटाफट से, जल्दी से, तुरंत। क्या बनने वाला है? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, आयोडीन और नाइट्रोजन। आयोडीन गैस थोड़ी ना है यार, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, आयोडीन गैस है क्या बताओ? आयोडीन तो सॉलिड होता है ना, आप नमक आयोडीन होता है उसके अंदर, तो सॉलिड फॉर्म में होगा ये, बाकी सब गैसीय फॉर्म में होंगे। चलिएगा नेक्स्ट, अगला है दोस्तों टाइगर, शेर, फॉक्स और तेंदुआ। क्या बनेगा? टाइगर, लोयन, लियोपार्ड। एक बात बताऊं, ये सारे के सारे केट फैमिली से बिलोंग करते हैं, लेकिन फॉक्स जो होता है डॉग फैमिली से बिलोंग करता है। नोट कर, ये चीजें याद कर लेना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें, ये आपके एग्जाम में सीधी सीधी पूछी जाती है, सीधी सीधी एग्जाम में आती है। ये रुको मैं बता भी देता हूँ कहाँ पे आया ये प्रश्न। ये प्रश्न आया है आपका SSC CHSL 2018 वाला भाई साहब पेपर उसके आया। ये डॉग फैमिली से रिलेटेड है, बाकी ये तीनों जो हैं ये तीनों आपकी केट फैमिली से रिलेटेड है। ठीक है, कौन सी फैमिली से? केट फैमिली से रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट, पेन, कैलकुलेटर, पेंसिल और इंक। कैलकुलेटर जो है दोस्तों एक उपकरण है, बाकी उपकरण थोड़ी ना है। चलिए नेक्स्ट, अगला बताइए फटाफट से क्या बनने वाला है। वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिए पेड़, जड़, देखिए अब यहां पर आपने क्या किया एक तरीके से, नहीं सॉरी, इसी प्रश्न को देखिएगा एक बार। अब कभी-कभी क्या होता है ना, चीजें अलग नहीं होती हैं। बहुत सी बार classification, यानी कि ये जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं classification, ऑड वन आउट जिसको हम बोलते हैं, है ना, चार में से तीन समानता, एक अलग है। तो कभी-कभी कुछ अलग नहीं होता। इसके अंदर क्या होता है कि जैसे फूल पेड़ का ही भाग है, पत्ता भी पेड़ का भाग है, जड़ भी पेड़ का भाग है। तो बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? यानी इस एक चीज के अंदर बाकी सारी चीजें समाहित हो गई भाई। जड़, पत्ता, फूल, तीनों चीजें इसमें समाहित हो गई। किसमें? पेड़ में समाहित हो गई तीनों चीजें। ठीक है, तो ये अपने आप में एक बड़ा भाग हो गया जिसने इसको समाहित कर लिया। ऐसे भी प्रश्न आते हैं, अलग नहीं है यहां पर कुछ। ठीक है, जैसे अब यहां पर देखिए, इस जगह, इस जगह देखिएगा, समय, सेकंड, घंटा, दिवस। तो भाई साहब सेकंड भी समय का भाग है, घंटा भी समय का भाग है और दिवस भी भाई साहब समय का भाग है। तो समय के अंदर ये सब आ जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। समय के अंदर उसने सबको समाहित कर लिया। तो ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों प्रश्न आपके एग्जाम के प्रश्न है, ध्यान से देख लें अच्छे से, ठीक है। एक बड़े भाग ने सभी छोटे भागों को समाहित कर लिया। अरे बात समझ में आ गई क्या? सभी लोग थम्स अप कर देंगे फटाफट से कि यस सर बात समझ में आ गई, क्लियर है। नेक्स्ट आ गया, अगला देखिएगा, बाढ़ आना, तूफान आना, धमाका आना, धमाका होना और भूकंप आना। तो देखिए ये सारे के सारे तो भाई साहब आप लोग जानते हैं, इतना तो समझ में आ गया कि बाढ़, तूफान और भूकंप ये सब प्राकृतिक घटनाएं हैं, लेकिन एक्सप्लोशन, धमाका करना तो जो है कृत्रिम तरीके से ही होगा। आप एक्सप्लोशन करते हो जैसे बड़े बड़े पहाड़ों को तोड़ने के लिए बम लगाए जाते हैं, डायनामाइट्स वगैरह, तो ये सब एक्सप्लोशन ये अलग चीज हो गई। नेक्स्ट आगे चलिए बताइए, चलिए बनाइए। ग्राम, लीटर, टन और क्विंटल। तो दोस्तों आप लोगों को साफ साफ दिख रहा है, ग्राम में आप वेट मेजर करोगे, सॉलिड का वेट मेजर करोगे। टन के अंदर भी सॉलिड का वेट मेजर करते हो, क्विंटल के अंदर भी आप सॉलिड का वेट ही मेजर करते हो, लेकिन लीटर के अंदर, लीटर के अंदर आप लिक्विड फॉर्म को मेजर करते हो, है ना। लीटर के अंदर आप क्या करते हो, लिक्विड फॉर्म को आप मेजर करते हैं, याद रखिएगा। बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिएगा नेक्स्ट अगला, जुपिटर, सैटर्न, वेनस और सूर्य, सन। क्या बनेगा? सन अलग हो गया भाई, सन अलग हो जाएगा। ये तो सन क्या है एक तरीके के, कोई बताएगा? सन स्टार है, याद रखिएगा। और ये सारे क्या है, ये सब ग्रह जो हैं, ये सब प्लैनेट्स हैं, ये सब क्या है, प्लैनेट्स। चलिए नेक्स्ट, गुलाब, कमल, मेरीगोल्ड और लिली क्या बनेगा? गुलाब, कमल, मेरीगोल्ड और लिली।
With in two seconds में जवाब देते जाने बेटा आप सभी को, फटाफट से जल्दी से थम्स अप कर देंगे। कुमार जो नहीं, गुलाब, कमल, मेरी गोल्ड और लिली क्या बनेगा भाई साहब? कमल जो है लोटस, आपको पता है कि कीचड़ में उगता है भाई साहब, है ना, इसलिए ये अलग हो गया और कोई रीजन नहीं है। चलिएगा नेक्स्ट आगे देखेंगे। पौधे, पौधे से मिलकर बगीचा बनेगा, ऑब्वियस सी बात है, पौधों से मिलकर बगीचा बनेगा। तो एक बात बताओ, किससे मिलकर? पेजेस से मिलकर किताब बनेगी ना। नेक्स्ट आगे, स्मृति लोप, स्मृति लोप, फिर है पैरालिसिस, लकवा। एमनीसिया में मेमोरी का लॉस होता है, स्मृति का लोप स्मृति लोप कहलाता है। तो ऐसे ही देखिएगा इधर क्या होगा, गति, मूवमेंट, मूवमेंट पे रोक लग जाए, अगर स्मृति पे रोक लग गई, याद नहीं आ रहा, तो अपन उसको स्मृति लोप बोलते हैं। पर गति में अगर गति की रुकावट हो गई, गति अगर रुक गई, तो उसको अपन क्या बोलेंगे? पैरालिसिस बोलेंगे। चलिएगा नेक्स्ट, अगला देखिए। अब यहाँ पे काफी सारे बच्चों ने क्वेश्चन तो भेजा है भाई साहब, चलो बनाओ। देखिए सतर्क होना, ध्यान से देखिएगा, है ना। सतर्क का मतलब होता है चौकन्ना, ठीक है। सतर्क होना अर्थात चौकन्ना होना, ठीक है, इतना तो समझ में आ गया। सतर्क होना अर्थात चौकन्ना होता है। अब यहाँ पे अविनाश भाई आपका आंसर आप दे तो रहे हैं, लॉजिक भी लगा रहे हैं सही से, लेकिन आसपास ही पहुंच पा रहे हैं आप, पूरा सही से नहीं ज्ञान पा रहे आप। सतर्क होना, चौकन्ना होना, देखो इधर ध्यान से देखिए, पहले तो इधर देखिए, क्योंकि काफी सारे लोगों का अलग अलग आंसर आ रहा है। पहले इधर देखिएगा, ध्यान से देखिए। देखिए सतर्क होना ये एक तरीके से क्या है, ये एक दूसरे के समानार्थी हैं। सतर्क होना अर्थात चौकन्ना होना, ये क्या सिनोम्स बोल सकते हैं अपन इसको, इसको अपन बोल सकते हैं कि ये समानार्थी चीजें हैं, ठीक है, समानार्थी, सिमिलर अपन बोल सकते हैं इसको कि एक सेम अर्थ निकल रहा है कि आप किसी भी चीज से सतर्क हो तो आप अलर्ट, अलर्ट हो गए तो उसको मतलब ही क्या, अलर्ट होना इसका मतलब क्या है, सीधी सीधी सी बात है, सतर्क हो जाना। चौकन्ना होना अर्थात आप सतर्क हो गए, ये एक दूसरे के समानार्थी हैं। अब ऐसे जीवक्षम, जीवक्षम, फीबल, ठीक है, जीवक्षम होना, अपन नहीं बोलते ऐसे कि मतलब हाँ इसके हो सकता है यार ये, मतलब ये जीवित हो सकता है, जीवक्षम मतलब होना, उसके उस बात का होना। तो सुंदर, लाभदायक, साधारण नहीं, क्या होगा, फीसिबल, संभव, व्यवहार्य, संभव होना। जीवक्षम होना मतलब संभवित होना, मतलब हाँ इसकी संभावना है कि ये है, यहां पर एग्जिस्ट करता है, ठीक है, तो वो क्या होगा, फिजिबल। चलेगा, नेक्स्ट आगे चलेंगे। अंपायर, खेल में क्या होता है दोस्तों बताइए, मध्यस्थता करने के लिए भाई डिसीजन लेने के लिए कौन होता है, अंपायर होता है, है ना। एम्पायर का काम क्या है, गेम के अंदर डिसीजन लेना कि क्या चीज सही है और क्या गलत है, है ना। तो विधायक चुनाव क्या करें इसका, डिबेट में कौन होता है, मीडिएटर होता है, मॉडरेटर होता है, सही बात है। डिबेट होगी तो उसका डिसीजन लेने वाला भी तो होगा, मॉडरेटर बोलेंगे उसको। अद्भुत प्राणी, आश्चर्य, चीफ, कौन सा बनेगा भाई, एम्पायर का कार्य है गेम के अंदर मध्यस्थता स्थापित करना और मॉडरेटर का काम भी यही है। तो जिंदगी में याद रखें, जब भी पढ़ाई करने बैठे तो ये सोचे कि आखिरी बार पढ़ रहा हूं। जब भी कढ़ाई करने बैठे हैं तो ये सोचें कि मैं आखिरी बार पढ़ रहा हूं और कल मेरा एग्जाम है। यकीनन इस सोच के साथ की गई तैयारी एक अलग लेवल की होगी और आप बड़े से बड़े एग्जाम को आसानी से आसानी से भाई साहब हल कर पाएंगे, है कि नहीं। अब क्वेश्चन बहुत ही टफ आने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। अब क्वेश्चंस बहुत ही तगड़े आने वाले हैं, बहुत ही थोड़े से मतलब थोड़े से हाई लेवल के मैं बोल सकता हूं इनको, ठीक है। इसलिए सोच समझ के जवाब दीजिएगा, गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। देखिएगा अभी यहाँ इन प्रश्नों को देखिए, क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। चार चीजें दे रखी है, तीन में समानता है, वह कौन सा है जो अलग है। शिमला, दार्जिलिंग, ऊटी और आगरा। शिमला एक ऊंचाई पर स्थित जो जगह है वो है, दार्जिलिंग, ऊटी सब ऊंचाई पर स्थित जगह है, आगरा अलग हो गया। कौन होगा? आगरा। चलिएगा नेक्स्ट। कुरान, गीता, पंचशील और बाइबल क्या बनेगा? पंचशील के तो सिद्धांत दिए गए थे भाई साहब, लेकिन कुरान, गीता और बाइबल तो होली बुक्स हैं, पवित्र ग्रंथ या किताबें अपन बोल सकते हैं इनको। पंचशील तो अलग चीज हो गई। चलिए, घोड़े का बच्चा, मुर्गी, मेमना या छोटा खरगोश। घोड़े का बच्चा, मेमना, छोटा खरगोश, तीनों एक छोटे या स्मॉल भाग को दर्शा रहे हैं, लेकिन मुर्गी अलग चीज हो जाएगा। चलिएगा जल्दी जल्दी से फटाफट फटाफट से एकदम स्पीड से जवाब देते जाइएगा। भतीजा, भांजी, चाचा और पिता। चाचा, पिता और भतीजा सारे के सारे मेल हैं और नीस जो है भांजी, ये अलग हो जाएगी। उद्यमी, निवेशक, निर्माता और निर्देशक क्या बनेगा? उद्यमी, एंटरप्रेन्योर हो, इन्वेस्टर हो या प्रोड्यूसर हो, ये सब पैसा लगाएंगे, ये सब पैसा लगाने वाले लोग हैं। लेकिन डायरेक्टर अलग हो जाएगा भाई साहब अपने आप। डायरेक्टर क्या हो जाएगा? वो तो निर्देश देगा उसको भैया, निर्देशक जिसको अपन बोलते हैं। चलिएगा नेक्स्ट आगे, यहाँ पर क्या बनने वाला है? चार दे रखे हैं, तीन में समानता है, एक ऐसा है जो डिफरेंट है, आपको उसी को ज्ञात करना है। Which one is different? Geeta Reddu, P K Kumar, Dimple Chaurasia, Saloni, Praveen, Simran, Rekha, Raza, Kartik Jadhav, Manish, Arun, Simran, Teju Kumar, काफी सारे लोगों के अलग अलग आंसर हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पर।
क्या बनने वाला है? देखो इधर, यहाँ पे देखना है एफ के बाद जी एच, एफ के बाद जी एच और आई, ठीक है, डब्ल्यू से R, minus five plus two plus one, minus five plus two plus one, minus five plus two plus one, लेकिन यहाँ पे minus five plus one plus one, कौन सा अलग हो गया? ये अलग हो गया, ठीक है, बी ऑप्शन इज डिफरेंट। कपास, नायलॉन, रेशम और भाई साहब लिनन क्या बनने वाला है? कपास, नायलॉन, रेशम। रेशम जो होता है दोस्तों वो रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बाकी कोई भी कीड़े से प्राप्त होने वाली चीज नहीं है। नेक्स्ट आगे देखेंगे, गोवा, जयपुर, चेन्नई और आइजोल क्या बनने वाला है? गोवा, जयपुर, चेन्नई। गोवा तो भाई साहब आप लोग जानते हैं, है ना, एक क्या हो गया, स्टेट हो गया, गोवा अलग हो जाएगा। नेक्स्ट आगे, बात करना, घूमना, सोना और दौड़ना। बात करना, घूमना, सोना और दौड़ना। घूमना, सोना, सोना अलग हो जाएगा, बाकी सब में फिजिकल एक्टिविटी होगी। बात करोगे उसमें भी फिजिकल एक्टिविटी होगी, घूमोगे, वॉक करोगे तो भी फिजिकल एक्टिविटी होगी, दौड़ोगे तो भी फिजिकल एक्टिविटी होगी, लेकिन अगर सोओगे तो कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं होगी, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। विजयोल्लास, जीत, सफलता और विकास, ठीक है, विकास करना, जीतना, सफल होना, विजय, विजय का उल्लास करना, ठीक है। लेकिन ग्रोथ करना, ग्रोथ तो भाई साहब एक फिजिकली वर्ड यूज हो गया एक तरीके से, ग्रोथ करना, है ना। चलिएगा नेक्स्ट, अगला प्रश्न करेंगे। इंडिया, इजिप्ट कंट्री और ब्राजील। तो देखिए इजिप्ट कंट्री हो गई, इंडिया कंट्री हो गई, ब्राजील, सब में एक में समाहित हो गए ना। इस तरीके के प्रश्नों पे थोड़ा फोकस कर लेना, ये एग्जाम के अंदर काफी इस तरीके के आते हैं। चलेगा नेक्स्ट आगे देखिएगा, लखनऊ, पटना, भोपाल, जयपुर। लखनऊ, पटना, भोपाल, जयपुर, सारी की सारी रा, राजधानियां हैं तो तो शिमला बनेगा मेरे हिसाब से। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है, तो ये सारी राजधानियां चल रही, कैपिटल्स चल रही, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखेंगे, मेयर, वकील, राज्यपाल और विधायक। मेयर, वकील, राज्यपाल, विधायक क्या बनने वाला है? देखिए लॉयर बनने के लिए, है ना, सीधी सी बात है, लॉयर बनने के लिए कोई जनता नहीं चुनती है उसको, थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करो यार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा देखो। मेयर, राज्यपाल, विधायक, इन सब के लिए वोटिंग होगी, इसके लिए कोई वोटिंग थोड़ी होती है लॉयर बनने के लिए कि नहीं वोट करो लॉयर बना दो, थोड़ा सा सोचिए आराम से। चलिए, आलू, इमली, नींबू और संतरा। आलू जो होता है जमीन के अंदर होता है और ये सारे खट्टे चीजें हैं वैसे भी, ठीक है। नेक्स्ट आगे, चार में से तीन समान है, वह एक कौन सा है जो अलग है उसको ज्ञात कीजिए। ये अलग हो जाएगा, ये अलग हो गया। चलिए नेक्स्ट, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, आयुर्वेद और सामवेद, कौन सा अलग होगा दोस्तों बताइए फटाफट से। ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, आयुर्वेद और सामवेद, बेटा जल्दी से बताएंगे तुरंत प्रभाव से कौन सा अलग बनेगा।
<laughs> मीना सरकार। तो बस फिर आराम से जो मन करे वो करिए, है कि नहीं? फटाफट से जल्दी से बताओ। ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, अथर्ववेद, सामवेद और आयुर्वेद। आयुर्वेद कोई वेद नहीं है, है ना, बाकी सब चार वेदों में से हैं। चलिएगा, इन सभी प्रश्नों को आप लोग करिएगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है ये, बहुत बढ़िया प्रश्न है और बहुत सारे प्रश्न हैं, एक या दो या तीन प्रश्न नहीं है, ठीक है। तो बस जिंदगी में हमेशा जब भी मौका मिले उसे हाथ से जाने मत दो, इतना आसानी के साथ तो बिल्कुल नहीं, सही है कि नहीं? मेहनत करते जाओ और टेस्ट लगाओ मेरे भाइयों। ये टेस्ट आप लोगों के लिए ही है, आपके फ्यूचर के लिए है। टेस्ट लगाओगे तभी तो पता लगेगा कि कहाँ एग्जिस्ट करते हो, कि अंधाधुन दौड़ में तो जो हम भाग रहे हैं, लेकिन भागते भागते हम अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे भी या नहीं पहुंचेंगे वो कौन बताएगा, वो ये टेस्ट ही बताने वाले। 27 फरवरी को होने वाला है, परसों होगा, है ना, परसों यानी कि संडे को होगा। दीपू टेन कोड लगाकर टेस्ट लगाना है और लैपटॉप हो या मोबाइल हो या कुछ भी प्राइस यहां पर अवेलेबल है। 300 से ज्यादा गिफ्ट वाउचर्स हैं और 400 से ज्यादा स्कॉलरशिप्स हैं, ठीक है। तो हमें ही मिलनी चाहिए। सभी बच्चे एक बार थम्स अप कर देंगे फटाफट से एक बार कि यस सर बिल्कुल। और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना भाई, Deepak-Sir reasoning ऑफिशियल के नाम से टेलीग्राम है। यहां पर आपको सारे सेशंस की जितनी भी पीडीएफ्स हैं वो सब मिल जाएगी, जो भी आज हुए हैं ना, जितने भी सेशंस हुए हैं उन सभी की पीडीएफ्स आपको यहीं से मिल जाएगी। कंप्लीट बैच मेरा चालू हो रहा है फाउंडेशन बैच के रूप में, SSC एग्जाम कैटेगरी में, theory, mock test, previous year paper के क्वेश्चन, सारी चीजें बेटा आपको यहां से मिल जाएगी। ज्वाइन जरूर कर लें। दीपू टेन कोड लगाकर D double E P U one zero एक साथ लिखना होता है दीपू टेन कोड को। फाउंडेशन बैच की क्लासेस, सफलता बैच की क्लासेस, सारी क्लासेस आपको दीपू टेन कोड लगाने पर मिल जाएगी। और आइकॉनिक फीचर्स तो आप लोग जानते ही हो कि आप अपने डाउट को और रेज हैंड के ऑप्शन के माध्यम से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर है गाइस? दीपू टेन कोड आपको याद रहेगा और क्लासेस को अनलॉक करने के लिए भी आप लोग इसी का प्रयोग करेंगे, ठीक है बेटा, क्लियर है? तो कमर कस लीजिए, फॉलो कर लीजिए, फॉलोइंग लिखा हुआ आएगा और उसके बाद में आप गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएंगे, है ना, उसमें आप दीपू टेन कोड लगाएंगे और अप्लाई कर देंगे। पेमेंट आप किसी भी मोड से कर दीजिएगा। 2 मार्च से स्टार्ट हो रहा है सभी टीचर्स के बैचेस के साथ में, बढ़िया मस्त फाउंडेशन बैच। कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट देखते हैं तो इन्फॉर्म कर सकते हैं, जानकारी आपको यहाँ पे प्राप्त हो जाएगी। Okay guys, thank you so much. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, शेयर जरूर कर दीजिए, लाइक जरूर कर दीजिए सेशन को। Bye bye, take care, good night, have a nice day.